दोस्तों नमस्कार, मैं आपका मित्र उपेंद्र ठाकरे स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल GS Manthan में। और आज हम जो है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी अर्थात साइंस एंड टेक्नोलॉजी के तहत हम लोग जो है इजराइल की एक मिसाइल जो है एंटी आयरन डोम मिसाइल, उसके बारे में हम लोग विस्तार से अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि तीन कुछ शब्द हैं इसमें, एंटी आयरन डोम सिस्टम, ठीक है, एंटी आयरन डोम सिस्टम। तो एंटी का मतलब होता है किसी चीज़ का प्रतिरोध करना, विरोध करना। आयरन मतलब होता है लोहा और डोम का मतलब होता है गुंबज। तो मतलब किसी शहर को लोहे के गुंबज से ढक देना, काहे के लिए, किसी भी मिसाइल से बचाने के लिए। मतलब ये एक प्रकार का ऐसा लोहे का गुंबज है जो बाहर के किसी भी तरीके के आक्रमण से अपने देश की रक्षा करता है। ठीक है, तो उसी को हम लोग कहते हैं आयरन डोम सिस्टम। ठीक है, तो <clears throat> ये जो एंटी आयरन डोम सिस्टम है ये वर्ष 2011 में सर्वप्रथम इजराइल ने ही इसका आगाज़ किया था। और जब इसने आगाज़ किया तो उसके छः दिन छः दिन बाद ही जो है इजराइल पर किसने अटैक कर दिया था, हमास ने अटैक किया था। और इसने उस समय उसकी सारी मिसाइलों को क्या कर लिया था, एंटीसेप्ट कर लिया था। एंटीसेप्ट करने का मतलब सामने वाली मिसाइल को नष्ट कर देना और अपने क्षेत्र की रक्षा करना, उसी को ही कहते हैं एंटीसेप्ट करना। ठीक है, तो हम लोग समझते हैं कि एंटी आयरन डोम सिस्टम जो है वर्ष 2011 में बना। ठीक है, उसके बाद में जो है राफेल डिफेंस कंपनी जो थी, कहाँ की, इजराइल की, उसने इसका क्या किया था, फॉर्मेशन किया था, इसका निर्माण किया था। ठीक है, काफ़ी महंगा सिस्टम है ये, लेकिन चूँकि इजराइलों के पास में पैसा ज़्यादा है, टेक्नोलॉजी अच्छी है, तो उनको फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो दुनिया की सबसे बेस्ट टेक्नोलॉजी मानी जाती है जापान की और इजराइल की। दोनों पिद्दुक पिद्दुक से देश हैं, लेकिन इनकी टेक्नोलॉजी नंबर वन है। ठीक है, लेकिन हम भारतीय लोग काफ़ी पीछे हैं इस मामले में, है ना। तो पहले समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो anti iron dome system actual में है क्या। ठीक है, इस एंटी आयरन डोम सिस्टम में तीन चीज़ें होती हैं मुख्य रूप से। एक तो इसका होता है राडार, ठीक है, पहली चीज़ होती है इसका रडार, दूसरा होता है इसका कंट्रोल सिस्टम या इसी को कमांड सेंटर भी कहते हैं। ठीक है, रडार एक हो गया, दूसरा इसका कंट्रोल सिस्टम या इसी को जो है कमांड सेंटर भी कहते हैं, ये ऑटोमेटिकली या मैन्युअली होता है। ठीक है, और तीसरी चीज़ होती है इसका लॉन्चिंग पैड, और लॉन्चिंग पैड के ऊपर ही जो है मिसाइलें होती हैं। ठीक है, तो कुल मिला के तीन चीज़ होती हैं, एक आपका रडार, दूसरा आपका कंट्रोल सिस्टम और तीसरा आपका लॉन्चिंग पैड। तो इस प्रकार से जो है एंटी आयरन डोम सिस्टम तीन पार्टों से मिलकर बना हुआ, एक रडार, दूसरा कंट्रोल सिस्टम और तीसरा आपका मिसाइल, मतलब लॉन्चिंग पैड। या लॉन्चिंग पैड के ऊपर ही पूरा बैटरी का एक सिस्टम होता है और उस बैटरी में ही जो है आपकी मिसाइलें होती हैं। और मिसाइल कौन सी होती है? तामीर नाम की मिसाइल होती है। तो पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि राडार क्या होता है। राडार का सर्वप्रथम जो उपयोग किया गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर, मतलब द्वितीय विश्व युद्ध के समय सर्वप्रथम इसका उपयोग किया गया था वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस के बीच में, ठीक है। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब हुआ उस समय जो है इसका इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। हालांकि इसकी जो खोज है रडार की, तो इसकी खोज जो है 1922 में ही हो चुकी थी, ठीक है। एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने इसकी खोज की थी, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म होता है रडार का radio detection and ranging, radio detection and ranging, ठीक है। इसको आरवी भी कहते हैं, है ना। तो रडार सिस्टम में क्या होता है कि ये मान लो आपका रडार है, रडार से प्रत्येक मिनट, प्रत्येक सेकंड समझ लीजिए क्या निकलती हैं आपकी कंपन के रूप में, काय के रूप में, कंपन के रूप में रेडियो तरंगे निकलती हैं। और रेडियो तरंग किस स्पीड में ट्रेवल करती हैं? वो करती हैं आपके प्रकाश की गति में ट्रेवल करती हैं, ठीक है। मतलब जो प्रकाश की गति होती है वही इन रेडियो सिग्नल्स की गति होती है, ठीक है। और इसकी स्पीड कितनी होती है? दो लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ सैंतीस किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से ये जो है क्या करती हैं, ऊपर की ओर सिग्नल भेजती हैं। और जैसे ही कोई ऑब्जेक्ट या कोई मिसाइल या कोई भी चीज़ अगर ऐसी गुजरती है तो ये उसको सेंस कर लेती है और सिग्नल उससे टकराएगा और टकरा के वापस सिग्नल कहाँ आएगा, इसके लगे हुए एंटीना में, और एंटीना की सहायता से फिर कंप्यूटर की स्क्रीन पर देखा जाता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर यहाँ से सिग्नल जाने और वापस आने में जो समय लगता है उस समय के आधार पर ही जो है क्या किया जा सकता है कि सामने वाले जो रॉकेट होते हैं, सामने वाले रॉकेट की स्पीड और सामने वाले रॉकेट की ऊंचाई, दोनों चीज़ का पता लगाया जा सकता है। किसकी समय पश्चता के आधार पे, कि मतलब यहाँ से रेडियो वेव्स जाने, मतलब रेडियो तरंगे ऊपर तक उस ऑब्जेक्ट्स तक जाने और उस ऑब्जेक्ट से टकराकर वापस एंटीना या रिसीवर में आने तक का जो टोटल समय होता है, उस टोटल समय के आधार पे किसी ऑब्जेक्ट या मिसाइल का जो है हम लोग उसकी ऊंचाई ज्ञात कर सकते हैं और साथ ही साथ उसकी क्या ज्ञात कर सकते हैं, उसकी स्पीड कितनी है, ये भी हम पता लगा सकते हैं। तो राडार के तीन काम होते हैं। तो पहले तो किसी किसी चीज़ का पता लगाना, बेसिकली यहाँ काम क्या हो रहा है एंटी आयरन डोम में, ये रॉकेट का पता लगाता है, ठीक है। तो ये किसका है ये पूरा ये सिस्टम, ये इजराइल का है। तो इजराइल किससे बचने के लिए सारा सिस्टम बनाया है, हमास से, ठीक है। हमास मतलब गाजा पट्टी के क्षेत्र से, क्योंकि वहाँ पे रहने वाले फ़िलिस्तीनी आए दिन क्या छोड़ते रहते हैं, रॉकेट छोड़ते रहते हैं। आए दिन नहीं छोड़ते लेकिन बीच बीच में छोड़ते रहते हैं, ठीक है, जैसे कि अभी वर्तमान में जो घटना घट रही थी, ठीक है। तो सबसे पहले राडार हो गया। राडार से जो है प्रति सेकंड जो है आपके सिग्नल निकलते हैं, मतलब रेडियो वेव्स निकलती हैं, रेडियो वेव्स जाती हैं, ऑब्जेक्ट से टकराती हैं, वापस एंटीना में आती है और एंटीना के बाद उसको कंप्यूटर के मॉनिटर, मॉनिटर पर उसको देखा जाता है और दोनों की जो समय पश्चता होती है, मतलब समय के बीच में जो अंतर होता है जाने और आने के बीच का, उस आधार पे जो है आपके उसकी रॉकेट की स्पीड या उसकी हाइट का क्या किया जा सकता है, पता लगाया जा सकता है, ठीक है। तो उसके बाद जो होता है, जब इसको ये जो राडार होता है जब किसी मिसाइल को पकड़ लेता है या उसको पता कर लेता है तो ये सिग्नल किधर भेजता है, ये सिग्नल भेजता है आपके कंट्रोल सिस्टम को, ठीक है। कंट्रोल सिस्टम जो होता है ये तो ऑटोमेटिकली भी हो सकता है या मैन्युअली। ऑटोमेटिकली मतलब ये स्वचालित होते हैं, कई बार ये खुद चलते हैं, नहीं तो कुछ लोग होते हैं जो इसको बैठ के ऑपरेट कर रहे होते हैं, कंट्रोल कर रहे होते हैं कंट्रोल रूम में, ठीक है। तो कंट्रोल रूम में आया सिग्नल, तो अब जैसे ही कंट्रोल रूम के पास में सिग्नल आया तो कंट्रोल रूम क्या बताएगा उसको कि रॉकेट कहाँ गिरेगा, ठीक है। कंट्रोल सिस्टम से पता चल जाता है कि इसने तो स्पीड बता दिया और हाइट बता दिया, लेकिन कंट्रोल सिस्टम क्या पता करेगा कि रॉकेट कहाँ जाके गिरेगा। आपको मालूम है कि इजराइल का ज़्यादातर इलाका जो है वो पथरीला इलाका है, और मान लो अगर कंट्रोल सिस्टम को ऐसा लगता है कि अगर हमास से छोड़ा हुआ, छोड़ा गया हुआ रॉकेट अगर किसी पथरीले इलाके में गिरेगा तो वो क्यों वहाँ पे आदेश देगा मिसाइलों को, वो अपनी मिसाइलों को आदेश नहीं देगा, क्योंकि पथरीले इलाके में गिरेगा तो किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा। नुकसान कब होगा? जब कंट्रोल सिस्टम को ऐसा लगेगा कि ये किसी पब्लिक प्लेस में या किसी इंडस्ट्रियल इलाके में गिरने वाला है, तो वैसी स्थिति में जो है जो कंट्रोल सिस्टम है वो क्या काम करेगा, कंट्रोल सिस्टम के साथ में एक सिस्टम लगा होता है सायरन सिस्टम। जैसे ही कंट्रोल सिस्टम को ये लगा कि ये पब्लिक प्लेस या इंडस्ट्रियल इलाके में गिरने वाला है, तो टोटल वो क्या करने लगता है, उसका सायरन बजना शुरू हो जाता है। और एक प्रकार से ये लोगों को, को, लोगों के लिए क्या होती है, चेतावनी होती है कि भैया जो है आप अब खतरे में आ चुके हो, आप उस प्लेस को छोड़ के किसी सेफ प्लेस में चले जाओ, क्योंकि मिसाइल जो है एक किसी पर्टिकुलर अब प्लेस में आकर गिरने वाला है या लैंड होने वाला है, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पे क्या होगा, इनने डिटेक्ट किया, इनने इसको बताया, तो इसको ऐसा लगा कि अगर ये पब्लिक प्लेस में गिरने वाला है तो सायरन बजना शुरू हो जाएगा और साथ ही साथ चेतावनी भी बताना शुरू कर देते हैं कि हाँ भैया इस प्लेस में गिरने वाला है और आप इस प्लेस को छोड़ के किसी सुरक्षित प्लेस में आ जाओ, ठीक है। उसके बाद में ये फिर किसको सिग्नल भेजेंगे, ये सिग्नल भेजेगा इस लॉन्चिंग पैड वाले इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर बैठे हुए जो लोग होते हैं, एक्चुअल में क्या होता है आप देखिएगा, ये लॉन्चिंग पैड के ऊपर पूरा एक बैटरी का सिस्टम होता है। क्या होता है? बैटरी का सिस्टम होता है। बैटरी के चार स्लॉट हैं, स्लॉट नंबर एक, स्लॉट नंबर दो, स्लॉट नंबर तीन, स्लॉट नंबर चार। और ऐसे देखने में देखो आपको एक, दो, तीन और ये चार स्लॉट नजर आ रहे होंगे, एक स्लॉट, दो स्लॉट, तीन स्लॉट और चार स्लॉट। और इन स्लॉट के ऊपरी भाग में आपको फिर आपको पांच स्लॉट नजर आ रहे होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो चार इंटू पाँच इज इक्वल टू ट्वेंटी, ठीक है। तो टोटल जो है एक लॉन्चिंग पैड की जो ऊपर जो बैटरी रखी होती है उसके पास टोटल कितने होते हैं, चार पंचे बीस मिसाइलें होती हैं, ठीक है। जैसे ही उसको ऐसा लगा कंट्रोल सिस्टम को, तो कंट्रोल सिस्टम यहाँ से आदेश देता है कि भैया इन मिसाइलों को छोड़ दो ताकि ये किसको एंटीसेप्ट कर सके, हमास के रॉकेट को एंटीसेप्ट करें और उनको नष्ट कर सके, ठीक है। इस तरीके से ये काम करता है, ठीक है। तो इसके कुछ नुकसान भी हैं और उसके कुछ फ़ायदे भी हैं, ठीक है। पहले तो हम इसके एडवांटेज देख लेते हैं। एडवांटेज में जो है कि ये जो पूरा सिस्टम है anti iron dome system, मतलब हमने बताया कि तीन चीज़ों से मिलकर बना है, एक राडार है, दूसरा कंट्रोल सिस्टम है और तीसरा लॉन्चिंग पैड के ऊपर रखी बैटरी जिसके अंदर मिसाइल होती है। और मिसाइल कौन सी होती है? तामीर मिसाइल, ठीक होती है। कौन सी मिसाइल है ये? तामीर मिसाइल। तो इसका एडवांटेज क्या है कि ये डे नाइट दोनों समय आप इस मिसाइल का इस्तेमाल कर सकते हो, इस सिस्टम का इस्तेमाल आप कर सकते हो। मतलब ये जो मिसाइल है तामीर मिसाइल, ये तामीर मिसाइल क्या काम करती है कि चाहे दिन हो चाहे रात हो, आप इसका किसी भी समय इस्तेमाल कर सकते हो और दुश्मन के रॉकेट को नेस्तनाबूद कर सकते हो। दूसरी चीज़, ये बहुत हाइट पे जाकर भी दुश्मन के रॉकेट को तबाह और बर्बाद कर सकता है। उसके बाद बैड वेदर कंडीशन है, अगर मौसम ख़राब है, चक्रवात है, तूफान है, झंझावात है, कोई भी स्थिति हो, वैसी स्थिति में क्या है ये आपका तामीर मिसाइल काम कर सकता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तामीर मिसाइल जो होता है एक एंटीसेप्टिक मिसाइल है, ये आपको मालूम है, इसमें आपको बता रहा हूँ। और ये क्या क्या काम करता है, रडार गाइडेड होता है, मतलब ये सेल्फ गाइडेड नहीं होता, ये रडार गाइडेड होता है। रडार इसको बताता है कि क्या करना है, किधर चलना है, कैसे चलना है, ठीक है। तो रडार इसको क्या करता है, कंट्रोल करता है और सिचुएशन बताता है कि कहाँ तुम्हारा दुश्मन है और तुमको कैसे जाके उसको समाप्त करना है। तो ये रडार के द्वारा गाइड होता है, ठीक है। कौन सी मिसाइल? तामीर मिसाइल, ठीक है। यहाँ बैटरी की बात हो रही है तो बैटरी क्या है, कुल मिलाकर मिसाइलों का समूह है ना। चार स्लॉट हैं और हर स्लॉट में फिर पाँच पाँच स्लॉट हैं और उसके अंदर एक एक मिसाइल रखी हुई है, है ना। तो कितने स्लॉट हैं कुल मिला के, चार पंचे बीस, तो कुल मिला के कितनी मिसाइलें हैं, बीस मिसाइलें हैं एक लॉन्चिंग पैड के ऊपर, है ना। तो इसको मिटा देते हैं या रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके नुकसान क्या हैं, पहली चीज़ तो ये बहुत खर्चीला है, ठीक है। पहली चीज़ क्या है, ये बहुत ज़्यादा खर्चीला है। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ क्या है कि अगर मान लो इनके पास में क्या क्षमता है कि चार पंचे बीस, मान लो इनके पास में पूरा सिस्टम है कि 400 मिसाइलों को एंटीसेप्ट करने की क्षमता है इनके पास में, ठीक है, 400 मिसाइलों को। अगर दुश्मन ने मान लो 4000 मिसाइल छोड़ दिया तो बाकी को मिसाइलों को तो ये काउंटर नहीं कर पाएगा ना, और काउंटर नहीं कर, कर पाएगा तो सारी मिसाइलें कहाँ गिरेंगी, कहाँ लैंड करेंगी, वो इसराइल की भूमि पे लैंड करेंगी और वो फिर पब्लिक प्लेस में गिरेगी या फिर इंडस्ट्रियल, उसकी फिर कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये पूरा सिस्टम काम करता है, ठीक है। उसके बाद हम देख लेते हैं थोड़ा सा इस सिस्टम को आप समझने की कोशिश कीजिए कि तामीर मिसाइल किस तरीके का होता है। जो तामीर मिसाइल जो है, देखिए एक मिसाइल है, इसका जो ऊपरी पार्ट होता है ये वाला जो तीर के समान होता है, इसको हम लोग कहते हैं वॉरहेड। क्या कहते हैं इसको? वॉरहेड। तो इस तामीर मिसाइल के वॉरहेड में क्या लगा होता है, इससे इसका एक ऐसा सिस्टम बनाया गया है कि इससे इलेक्ट्रिक ऑप्टिकल वेव निकलती है, है ना। तो क्या निकलती है इससे? इलेक्ट्रिक ऑप्टिकल वेव, मतलब कुछ ऐसी प्रकाशीय तरंगें निकलती हैं जो आजू बाजू से गुजरने वाली चीज़ों को क्या करती हैं, पता लगाती हैं, ठीक है। उसके बाद इसका एक सेकंड पार्ट होता है जिसको कि हम फ्रेगमेंट कहते हैं। इस फ्रेगमेंट के अंदर एक सेंसर लगा होता है जिसके अंदर छोटे-छोटे टुकड़ों में क्या भरा होता है, बारूद भरा होता है। और उसके बाद इसके विंग्स होते हैं, विंग्स मतलब इसके पंखे होते हैं, और ये इसका जो नीचे वाला पार्ट होता है इसको बेस कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये पूरा सिस्टम है। वॉरहेड है, वॉरहेड से क्या निकलेगा, ऑप्टिकल वेव्स निकलेंगे जो पता करेंगे कि आजू बाजू से कौन सी चीज़ गुजरी है, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, ये जो तामीर मिसाइल है कभी भी ये आमने सामने जो है मतलब 90 डिग्री के कोण पे काम नहीं करता है, ठीक है। मतलब ये 90 डिग्री के कोण पे कभी भी दुश्मन की मिसाइल को नष्ट नहीं करेगा, उसको एंटीसेप्ट नहीं करेगा। या तो ऐसी कंडीशन में भी नहीं होगा, देखो ये वाली मिसाइल ऐसी जा रही है, ये वाली ऐसी है, तो, तो भी वैसी स्थिति में ये इसको नष्ट नहीं करेगा। ये कब होगा कि ये मिसाइल ऐसी जाए, ये मिसाइल ऐसी जाए, ठीक है। तो ये क्या काम करेगा कि इसका जो ये वाला वॉर हेड है, वॉर हेड से ऑप्टिकल फाइबर निकल रही है, तो ये पता कर लेगा कि हाँ बाजू से कोई गुजरा है, और तुरंत क्या होगा, इसका जो ये वाला पार्ट है, देखो ऑप्टिकल ये निकल रही है यहाँ से रेंज, अभी मान लो यहाँ से गुजरा ये मिसाइल, ये मान लो समझ लो ये मिसाइल है, ये इसके पास से गुजरी ऐसी पैरेलल, मतलब समानांतर ऐसी, ये इधर जा रही इधर जा रही है, मान लो ये कौन सी वाली है, ये अपनी तामीर मिसाइल है, और ये वाला कौन सा है, दुश्मन की मिसाइल है, ठीक है, मतलब रॉकेट है ना, मिसाइल का मतलब मैंने रॉकेट से है ना, तो दुश्मनों के रॉकेट है। तो ये ऐसा गुजरा, मतलब समानांतर गुजर रहे हैं, तो यहाँ से क्या निकलेगा, इसकी वेव्स निकलेंगी, तो वेव्स से क्या पता चल जाएगा कि हाँ मेरे आजू बाजू से कोई गुजरा है, गुजरा है तो क्या काम करेगा, ये अपने आप को फाड़ लेगा, कौन, तामीर मिसाइल। और जब ये फटेगा तो इसकी बाजू की मिसाइलें भी क्या होंगी, या बाजू का रॉकेट भी क्या होगा, वो भी नष्ट हो जाएगा। ये तो वही सिद्धांत है, हम तो डूबेंगे सनम, साथ में तुमको भी ले डूबेंगे। कभी भी ये 90 डिग्री के कोण पे काम नहीं करेगा, आमने सामने की टक्कर होगी तो काम नहीं करेगा।
कभी काम कैसे करेगा, ये पैरेलल ही काम करेगा। कैसे काम करेगा ये, पैरेलल, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इसमें ऑप्टिकल क्या निकलती है, इलेक्ट्रिक ऑप्टिकल वेव्स निकलती है ना, प्रकाश तरंगें निकलती हैं जो कि किसी चीज़ को सेंस करती हैं और सेंस करने के बाद ये मिसाइल क्या करती है, अपने आप को फाड़ लेती है और बाजू से गुजरने वाली मिसाइल को भी ये नष्ट कर देती है, ठीक है। तो इस तरीके से है ना। अब क्या था कि इसराइल को इससे क्या हो रहा था कि जैसे मान लो एक चीज़ आप लोग और याद रखिएगा, अगर जो हमास है, हमास दुनिया का तीसरा सबसे अमीर आतंकवादी संगठन है, ठीक है। इसको दुनिया के अलग-अलग देशों और आतंकवादी संगठनों से इसको फंडिंग होती है, ठीक है। चूँकि फंडिंग होती है तो इनके पास भी अच्छा खासा पैसा है, ठीक है। लेकिन इनके पास में जो रॉकेट होते हैं ये कौसम कैटेगरी के रॉकेट होते हैं, मतलब बहुत विश्वसनीय तो नहीं होते। कई बार क्या होता है कि ये गाजा पट्टी से अगर कोई रॉकेट को लॉन्च किया जाए तो गाजा पट्टी में ही गिर जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या काम करते हैं कि ये एक या दो रॉकेट नहीं छोड़ते इसराइल के ऊपर, ये एक ही बार में कम से कम सौ डेढ़ सौ रॉकेट छोड़ देते हैं, है ना। क्यों छोड़ते हैं? पचास इधर गिरे तो कम से कम एक दो तो उधर जाके गिरे और उसको नुकसान करें इसराइल को, ठीक है। मतलब काफ़ी रॉकेट वहाँ जाकर नुकसान करते हैं इसराइल में। लेकिन इसराइल के पास में ये सिस्टम है, anti iron dome system, उससे वो क्या करता है, निपटा देता है अपनी तामीर मिसाइल से सामने वाले के, है ना। लेकिन होता क्या है, और ये क्या होता है कि विदाउट गाइडेंस वाले होते हैं, जो इनके पास में जो मिसाइल हैं ये होते हैं विदाउट गाइडेंस वाले। इनके पास में गाइडेंस किसका है, तामीर मिसाइल के पास में रडार गाइडेंस है, लेकिन इन ढक्कनों के पास में क्या है, जो हमास वाले हैं, कम दिमाग हैं, बुद्धू लोग हैं, इनके पास में विदाउट गाइडेंस वाला रॉकेट है। वही बताया कि ऐसा छोड़ा दिवाली वाला रॉकेट जैसा पता चला खुद के घर में घुस गया, तो वही वाला सिस्टम है इनका। इनने छोड़े, पता चला इनके ऊपर गिर गया, चलाने वाला ही मर गया, ठीक है। इसलिए ये छोड़ते हैं सौ डेढ़ सौ एक साथ कि मान लो पचास इधर गिरे तो बाकी के सौ तो उधर जाके गिरे और नुकसान करे इसराइल का, ठीक है। तो इस तरीके से <clears throat> घटिया किस्म के रॉकेट है, कुल मिला के समझ लीजिए इनके। तो इस तरीके से आप इसको समझिए, है ना। अगर इधर से इजराइल जो है एक रॉकेट छोड़ता है, इजराइल एक रॉकेट छोड़ता है, सॉरी हमास गाजा पट्टी से अगर एक रॉकेट छोड़ रहा है तो उसको काउंटर करने के लिए पहले इजराइल क्या करता था, दो रॉकेट छोड़ा करता था। क्या करता था, दो रॉकेट छोड़ता था। अगर मान लो एक 90 डिग्री से कोण बनाकर अगर निकल गया हमारा तामीर वाला और उससे दुश्मन का मिसाइल अगर नष्ट ना हो तो कम से कम दूसरा वाला तो उसके समानांतर गुजरेगा और उसको क्या कर देगा, नष्ट कर देगा, ठीक है। क्योंकि नब्बे के में कुछ हो नहीं रहा है, है ना, आमने सामने की टक्कर में कुछ नहीं हो रहा है, क्योंकि नब्बे अंश का कोण बन रहा है, ऐसे में भी नब्बे का कोण बन रहा है। लेकिन जब वो आसपास से गुजरेंगे, ये पैरेलल गुजरेंगे तो क्या होगा, इससे निकलने वाली ऑप्टिकल फाइबर इसको क्या कर देगी, इसको पता कर लेगी और पता करने के बाद ये फटेगा तो इसको भी फाड़ देगा, ठीक है। खुद तो डूबे, सामने दूसरे वाले रॉकेट को भी ले डूबे, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा था, देखो इनके एक रॉकेट की जो कीमत है हमास वालों की, उसकी कीमत है तीन लाख रुपए, और जो इजराइल का एक रॉकेट है वो आता है तीस लाख रुपए का, लेकिन उसके तीन लाख के पीछे ही अपने साठ लाख बर्बाद करते हैं। तो इसराइल को लगा कि यार इसमें क्यों ना सुधार करना चाहिए, क्योंकि हमको आर्थिक रूप से काफ़ी नुकसान हो रहा है इसमें। तो उन्होंने क्या काम किया, अपने विंग्स को जो है नई टेक्नोलॉजी से बना दिया, यानी उसमें थोड़ा सा उसको और विकसित कर दिया। विकसित किया तो उससे क्या हो गया कि ये राडार गाइडेंस हो गया। अब क्या हुआ, मान लो ये दुश्मन का रॉकेट है हरा वाला, और ये हमने मान लिए ये लाल वाला इजराइल का। मान लो एक बार क्या हुआ, पैरेलल भी गुजरे और मान लो नहीं फटा किसी कारण से, ठीक है, तो फिर क्या करेगा इस ससुरा, ऐसा पीछे जाएगा और इसको पीछे से आके मारेगा। राडार बोलेगा देख तेरे बाजू से कोई गुजरा तो अभी नहीं फटा ना, अब एक काम करो देख तेरे से आगे निकल गया तो उसका पीछा कर। तो वो वहाँ से राडार बता रहा देख वो आगे आगे जा रहा है, तू पीछे पीछे जा और उसको मार दे। तो उसके विंग्स को इस तरीके से अब डेवलप किया गया है कि वो रॉकेट जो है राडार की सहायता से सामने वाली मिसाइल को पीछे से जाके मारने लगा है, ठीक है। तो फिर भी ये एक प्रकार से जो है काफ़ी खर्चीला है। तो इसके लिए इसराइल ने क्या काम किया है कि अब <coughs> आयरन बीम, आयरन बीम नाम का जो है अपना एक सिस्टम लॉन्च कर दिया है, ठीक है। जैसे वो आयरन डोम था उसी प्रकार का अब जो है ये क्या हो गया अपना आप आयरन बीम, ठीक है। आयरन बीम का मतलब ये होता है कि एक प्रकार का ये भी गुंबज होगा लोहे का, लेकिन इसमें क्या होगा, आयरन बीम में सीधे लेज़र किरणें निकलेंगी और लेज़र किरणें सीधे निकल के दुश्मन की मिसाइल को ठाएँ कर देंगी, निपटा देगी, ठीक है। तो इस तरीके से अब वो काय पे काम कर रहा है, लेज़र आयरन बीम के ऊपर काम कर रहा है, ठीक है। लेज़र बीम ही आ रहा है, तो इस बीम में क्या लिख लेंगी, लेज़र किरणें लिख लेंगी, और ये लेज़र किरणें क्या करेंगी, कोई अगर रॉकेट गुजर रहा है दुश्मन का तो सीधे उसको काउंटर करेंगी और उसको क्या कर देंगी, उसको नष्ट कर देंगी, ठीक है। इस तरीके से ये है, है ना। तो इस तरीके से आपने काफ़ी चीज़ समझा कि कैसे काम करता है। तीन चीज़ें होती है, रडार होता है, कंट्रोल सिस्टम होता है, और जो आपका लॉन्चिंग पैड होता है, इस पर पूरी बैटरी होती है। बैटरी के चार स्लॉट होते हैं, हर स्लॉट में कितने कितने ये होते हैं, पाँच पाँच खाने होते हैं, और हर खाने में एक मिसाइल होती है, तो चार पंचे बीस मिसाइल। तो ये जो पूरा सिस्टम है ये anti iron dome missile system कहलाता है, ठीक है। 2011 में पहली बार यूज़ हुआ था इसका, और राफेल डिफेंस कंपनी इसराइल ने इसको बनाया था, ठीक है। वही वाली बात है कि बहुत खर्चीला है, तो इसके लिए अब उसने क्या तरीका ढूंढ लिया कि उसने क्या बना लिया, आयरन बीम बनाया। आयरन बीम से क्या होगा, सीधे लेज़र किरणें निकलेंगी और वो सीधे दुश्मन के रॉकेट को तबाह कर देंगी। उसी तरीके से इसराइल ने सी डोम भी बनाया है। सी डोम में क्या होता है कि उसके नौ सैनिक जहाज की रक्षा करने के लिए सेम ऐसी सिस्टम बनाया गया है। बिल्कुल एंटी आयरन डोम सिस्टम के तहत जो है बिल्कुल उसी के समान जो है सी डोम बनाया गया। सी डोम मतलब सी मतलब होता है समुद्र, लेकिन यहाँ सी का मतलब ये वाले सी से है ना, वाला सी नहीं, एस ई ए सी है ना, हालांकि उसी को बता रहा है, उसी को ये इंडिकेट कर रहा है ना। सी डोम, सी डोम जो है बेसिकली इसराइल के जो नौसैनिक जहाज होते हैं उसको सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक प्रकार का ये कवच है। जैसे कि ये लैंड पे बनाया गया कवर है, उसी प्रकार से ये जहाज की रक्षा करने के लिए बनाया गया कवच होता है, ठीक है। और सेम उसी सिद्धांत पे काम करता है जैसे कि ये काम कर रहा है, ठीक है। एंटी आयरन डोम उसी प्रकार के कैसे कौन काम करता है, सी डोम। जो काम एंटी आयरन डोम थल वाले भाग में मतलब ज़मीन वाले भाग में काम कर रहा है, उसी प्रकार सी डोम कहाँ काम करेगा, वो समुद्र में काम करेगा, ठीक है। बिल्कुल सेम वही सिस्टम है। तो इस तरीके से है। उसके बाद हम देखेंगे इसराइल के पास में कई एंटीसेप्टर मिसाइलें हैं, ठीक है। एक होता है वेरी शॉर्ट रेंज मोबाइल, है ना। तो इसमें कौन आता है वेरी शॉर्ट रेंज में, आयरन डोम आता है। आयरन डोम जो होता है वो 10 किलोमीटर से ज़्यादा, मतलब 10 से 15 किलोमीटर की रेंज में दुश्मन के मिसाइल को क्या कर सकता है, नष्ट कर सकता है। उसके बाद में सेकंड कैटेगरी का इनके पास में शॉर्ट रेंज मोबाइल, इसमें आता है स्पाइडर नाम का इनके पास में जो है मिसाइल होती है, Spyder S R. S R का मतलब यहाँ पे होता है short range, Spyder short range. इसकी जो मारक क्षमता है वो 20 से 25 किलोमीटर होती है, ठीक है। 20 से 25 किलोमीटर तक का एरिया कवर करके दुश्मन के काय को नष्ट कर देता है, रॉकेट को नष्ट कर देता है। उसी प्रकार फिर होता है मीडियम रेंज, इसमें आता है Spyder M R. Spyder M R मतलब एम आर मतलब होता है मीडियम रेंज वाला, है ना। और इसकी जो होती है स्पीड नष्ट करने की जो क्षमता है, जो मारक क्षमता है, वो 50 किलोमीटर से 60 किलोमीटर के बीच में होती है। और उसके बाद में जो होता है लॉन्ग वाला होता है इसका रेंज, वो होता है डेविड स्लिंग। क्या होता है, डेविड स्लिंग। डेविड स्लिंग की जो मारक क्षमता है वो 300 किलोमीटर तक की होती है, है ना। तो मतलब ये कुल मिला के 300 किलोमीटर तक दुश्मन के क्या कर सकता है, रॉकेट को नष्ट कर सकता है। बात समझ में आ रही है। उसके बाद में इनके पास में बैलिस्टिक मिसाइलों को नष्ट करने के लिए भी जो है क्या है, सिस्टम मौजूद है, एरो टू और एरो थ्री। ये बैलिस्टिक मिसाइलों को काउंटर करने के लिए, उनको नष्ट करने के लिए बनाया गया सिस्टम होता है। इसकी जो रेंज होती है 1000 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर तक की होती है। अब आप लोग ध्यान कर लीजिए, दो किस्म की मिसाइलें होती हैं, एक बैलिस्टिक मिसाइल होती है, क्रूज मिसाइल होती है। बैलिस्टिक मिसाइल क्या होती है कि बैलिस्टिक मिसाइल का जो पथ होता है परवलयाकार होता है, मतलब पैराबोलिक होता है। अगर यहाँ से हम किसी चीज़ को छोड़ें तो ये ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी और ये इस तरीके का जो शेप बनेगा, मतलब इस तरीके का जो शेप बनेगा, यहाँ से कोई चीज़ को फेंकोगे तो वो कहाँ जाके गिरेगी, ये तो बैलिस्टिक मिसाइल का पथ कैसा होता है? परवलयाकार होता है, इस तरीके से यहाँ से फेंको तो यहाँ जाके गिरेगी, ठीक है। और जो दूसरी मिसाइल होती है क्रूज मिसाइल, क्रूज मिसाइल कैसी होती है? ये एकदम समानांतर चलती है, मतलब एकदम हॉरिजॉन्टिकल चलती है, हॉरिजॉन्टल। और उसके बाद में क्या होता है, मान लो ये दुश्मन का कोई टारगेट है, इसको हमको नष्ट करना है, और ये आपकी क्रूज मिसाइल है। क्रूज मिसाइल क्या होगी? ऐसे चलेगी, ऐसे, और जैसे ही इस टारगेट के थोड़ा दूर पे रहेगी उसके बाद में सीधे वर्टिकली ऊपर जाएगी और आके इसको नुकसान कर देगी, इसको नष्ट कर देगी, ठीक है। तो कभी हम बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल को बहुत डिटेल में पढ़ेंगे कि क्रूज मिसाइल कैसे काम करती है, क्या होती है, बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है, कैसे काम करता है, तो उसको हम पूरा डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देखा कि ये कैसा जो है इजराइल का डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम है। और ये एयर डिफेंस सिस्टम जो है ये इजराइल भारत को बेचने भी आया था, ठीक है, लेकिन भारत ने इसको लेने से साफ मना कर दिया था, क्योंकि भारत जानता था कि भारत के जो दुश्मन है एक लोमड़चंद और एक सुअरचंद है, मतलब पाकिस्तान और चीन, जो बहुत खतरनाक हैं। ये मिसाइल की जगह मिसाइला भी छोड़ सकते हैं। और जो इसराइल के आजू बाजू के देश हैं वो पिद्दुक पिद्दुक से हैं, छोटे भिखारी देश, वो क्या छोड़ेंगे, खूब से खूब रॉकेट छोड़ेंगे, और रॉकेट को संभालने की औकात जो है एंटी आयरन डोम के पास में है। लेकिन भारत के दुश्मन बड़े खतरनाक, पाकिस्तान और चीन, दोनों परमाणु संपन्न देश हैं, वो पता नहीं क्या छोड़ दें। तो उसने कहा कि भैया तुम्हारा एंटी आयरन डोम सिस्टम है वो इंडिया में कारगर नहीं है, तुम वापस लेके चले जाओ, हमको माफ़ करो, हमको सिर्फ हथियार दे दो आप। तो इस तरीके से जो पूरा सिस्टम है। तो अब यहीं से एक बात निकल के आती है कि भारत क्यों ना अपना रक्षा सिस्टम को मजबूत करे, और भारत के पास में दुनिया का सबसे बेस्ट ब्रेन है, आप जानते हो नासा में बड़े-बड़े वैज्ञानिक बैठे हुए हैं। तो पूरा अमेरिका की अर्थव्यवस्था कौन संभाल रहा है, वहाँ का पूरा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी को कौन चला रहा है, यहूदी और हिंदुस्तानी लोग ही तो चला रहे हैं, है ना। तो हम भारत से जो पलायन होने वाला ब्रेन है उसको यहीं रोक के भारत में ही अगर मौका दे, जिससे क्या हो सके कि हमारा रक्षा सिस्टम, हमारा विज्ञान प्रौद्योगिकी और हमारी अर्थव्यवस्था अच्छी हो सके, इसके लिए हमको प्रयास करना चाहिए, भारत सरकार को प्रयास करना चाहिए, ठीक है। आप भी समझ रहे हो इस चीज़ को और मैं भी समझ रहा हूँ, ठीक है। I hope कि हमारी गवर्नमेंट इस पर कोई कदम उठाए भविष्य में, है ना।